हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से make it easy के यूट्यूब चैनल पर, जिसमें हम आरआरबी के एएलपी और टेक्नीशियन एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। और नॉन टेक का जितना भी सिलेबस है उसे पूरे हफ्ते में हमने बांट दिया है कि किस दिन कौन सी क्लास चलेगी। तो आज उसी में हम, उसी ऑर्डर में हम बायोलॉजी की क्लास स्टार्ट करेंगे। आपको पता है कि पूरे हफ्ते होने वाली क्लासेस की क्लासेस वाइज आपको पीडीएफ भी दी जाती है हमारी ऐप पर, जिसका नाम है make it easy live classes. तो आप लोग वो ऐप अभी डाउनलोड करें और जुड़ जाइए हमारे साथ। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिए और जितनी भी वीडियो आप देखते हो उन्हें लाइक और शेयर जरूर कीजिए और कमेंट में अपने सजेशन जरूर दीजिए कि कौन सा टॉपिक ऐसा है जो आपको मुश्किल लगता है जिस पर हमें क्वेश्चन कराने चाहिए। और एक ये बात याद रखना है कि पूरे हफ्ते की क्लासेस की एक सिंगल पीडीएफ भी आपको दी जाती है ताकि आप आंसर की के साथ, ताकि आप उसे रिवाइज कर सकें अच्छे से, और फिर उसका टेस्ट भी होता है। तो टेस्ट जरूर अटेम्प्ट करें और देखिए अपने आप को कि आप कितना अच्छे से पूरे हफ्ते पढ़े हैं। ठीक है, ये बिल्कुल फ्री है, आप लोगों को पता है, इससे आप लोगों की बहुत अच्छी तैयारी होने वाली है। इसके अलावा कुछ बच्चे अगर हमारे साथ कोर्स में भी जुड़ना चाहते हैं तो हमारी ऐप पे जाइए, make it easy live classes, जहां पर आपको हमारा कोर्स मिल जाएगा सीबीटी वन के लिए बच्चों, और आप उसे बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में परचेस कर सकते हैं। वहां पर थ्री क्लासेस अभी चल रही हैं, बाद में उनके लिए अलग से MCQ practice session, test series वगैरह सब लॉन्च किया जाएगा। तो चलिए बच्चों जुड़ जाइए हमारे साथ, क्लास को लाइक और शेयर कीजिए। गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून। ठीक है, ठीक है, तो बच्चों चलो शुरू करते हैं फिर आज की क्लास और देखते हैं कि आज कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है प्यारे बच्चों, वो टॉपिक कहलाएगा बच्चों क्लासिफिकेशन, यानी कि वर्गीकरण। किस तरह से जीव जंतुओं को वर्गीकृत किया गया है, क्लासिफाई किया गया है, अलग अलग कैटेगरी में रखकर उनकी अलग अलग विशेषताओं को एक जगह लाया गया ताकि उन्हें पढ़ने में आसानी हो, इसी वजह से क्लासिफिकेशन किया था। अगर मैं आपसे पूछूं, एक क्वेश्चन यही दे देता हूं कि क्लासिफिकेशन के जो जनक थे, जनक, उनका नाम आपको याद रहना चाहिए कि कौन थे। बहुत पूछा जाता है, कई बार पूछा जाता है, ठीक है। हाँ, कैरोलस लीनियस, क्या नाम था उनका बच्चों? कैरोलस लीनियस नाम के एक साइंटिस्ट ने क्लासिफिकेशन को सेटअप किया था ताकि आने वाले बायोलॉजिस्ट जो है उन्हें पढ़ने में आसानी रहे। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। पहला क्वेश्चन कह रहा है what is sponge in biology. जीव विज्ञान में स्पंज क्या होता है? एक फंगस है, कवक है, फॉसिल है, जीवाश्म है, एक पौधा है या एक एनिमल है। चलिए आंसर कीजिए सभी बच्चे, क्लास को लाइक और शेयर करते रहिए डियर। शाबाश बच्चों। चलिए बेटा, टाटा जेटी वही एप्टीट्यूड, रीजनिंग और टेक्निकल पढ़ के जाना आप लोग, यही सब पूछा जाता है उसमें, ठीक है। प्राइस बेटा बहुत ही कम है, ठीक है, 500 का पड़ जाएगा। वैसे तो ट्रिपल नाइन है, लेकिन उसमें जब आप ए एल पी फिफ्टी करके वो लगाएंगे बच्चों कोड, प्रोमो कोड, तो वो 500 का हो जाएगा। अभी मैं समझाऊंगा आगे भी आप लोगों को। चलिए चलिए बच्चों आंसर कीजिए, बच्चों आंसर कीजिए।
आंसर करेंगे सभी बच्चे। Good evening, good evening, good evening बेटा, गुड आफ्टरनून कहो अभी तो ज्यादा अच्छा है। <laughs> चलिए कोई बात नहीं सुरेंद्र विपुल, कोई बात नहीं मेरे बच्चे। चलिए बेटा, क्लासेस तो पूरे हफ्ते की हो रही है, इनकी अलग अलग प्लेलिस्ट बनाई हुई है। देखिए समंदर में पाया जाता है बच्चों ये एक प्रकार का जीव, ये एक जीव है, याद रखना, ये कोई पौधा नहीं है। इसे हम कहते हैं बच्चों, इसे हम कहते हैं स्पॉन्ज, स्पंज जिसे कहते हैं। अब इस स्पंज की खास बात यह है बच्चों, ये बहुत ही सरल जीव है, मल्टी सेलुलर यानी कि बहुकोशिकीय है, बहुकोशिकीय है और पानी में ही होता है, याद रखना स्पॉन्ज, ठीक है। अब याद रखना ये कौन से संघ में आता है, अगर कोई आपसे पूछता है संघ तो याद रखना इसका संघ पोरीफेरा कहलाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पोरीफेरा नाम के संघ में आता है। इनमें रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती। अक, आ, आ, ये होता है बच्चों आपका केशरुकी जीव होते हैं, इनमें रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती। समंदर में, झीलों में, नदियों में ये पाया जाता है, याद रखना बच्चों। ये समंदर में पांच किलोमीटर तक की गहराई में तक ही पाया जाता है, उससे नीचे नहीं, पांच किलोमीटर तक की गहराई तक ही। अगला question, A flatworm called dash has very simple eyes that are actually just eye spots that detect light. ठीक है, इनमें से कौन सा एक जीव है जो कि फ्लैट वर्म है, यानी कि क्या होता है बच्चों, फ्लैट वर्म का मतलब होता है जो चपटे, चपटे कीड़े, चपटे, याद रखना बच्चों, चपटे, ठीक है, चपटे कृमि, याद रखना बच्चों, ठीक है। इनमें बहुत ही सामान्य आंख होती है, सिंपल। देखिए यहां पर ये दो आंखें दिखाई दे रही हैं आपको इस तरीके से, ये स्पॉट होते हैं, धब्बे जैसे होते हैं। इनका काम सिर्फ प्रकाश को डिटेक्ट करना है, इनका प्रकाश का पता लगाना है। उस जीव को क्या कहते हैं बच्चों? <coughs> उस जीव को क्या कहते हैं? चपटा जीव होता है, याद रखना। एस्केरिस कहते हैं, प्लेनेरिया कहते हैं, लिवर फ्लूक कहते हैं या टेपवर्म कहते हैं। तो आपका आंसर होगा बच्चों प्लेनेरिया। याद रखना चपटे जीवों में सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला ये क्वेश्चन है, ठीक है। इसको हम कहते हैं बच्चों प्लेनेरिया, याद रखना, ओके। इसमें दो आंखों जैसी संरचना होती है। प्लेनेरिया जो होते हैं बच्चों ये मुक्त रहते हैं जीव, किसी के ऊपर वो नहीं होते आश्रित, याद रखना, किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होते। ये आपका साफ पानी में भी मिलते हैं, समंदर में भी मिलते हैं और और स्थलीय यानी कि टेरेस्ट्रियल हैबिटेट्स यानी कि जो जमीन होती है उनके आसपास भी ये होते हैं बच्चों। याद रखना इनका जो फाइलम है संघ बहुत पूछा जाता है, उसे कहते हैं प्लेटी हेलमिन्थीस। क्या कहते हैं बच्चों उसे? याद रखना बच्चों प्लेटी हेलमिन्थस कहते हैं, याद रखना, ओके। ये आपके रीग्रो कर सकते हैं, यानी कि ये अपने अगर इनका कोई भाग टूट कर या कट कर अलग हो जाता है तो दोबारा उस भाग को ये बना लेते हैं, तो इस रीजनरेशन इनमें पाई जाती है। इसका जो छोटा नाम है याद रखना, उसे कहते हैं immortal under the edge of knife. इनका ये छोटा नाम है या कहूं इनका फेमस नाम है, इन्हें कहते हैं ये चाकू की धार के नीचे अमर रहने वाले हैं। आप इन्हें कट कर दें तो भी ये नहीं मरता, याद रखना बच्चों, ओके।
ठीक है, क्लास को लाइक और शेयर करते रहो बेटा। अगला question, the body of dash is made up of two layers of cells. ठीक है, किसका शरीर कोशिकाओं की दो परतों से मिलकर बना होता है? किसका शरीर बच्चों, ये पूछ रहा है, दो परतों से मिलकर बना होता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है बच्चों आरआरबी के एग्जाम में। ठीक है, कई बार पूछा गया है, दो परतों से मिलकर बना है, दो परतों से। चलिए आंसर करें बच्चों, सब बच्चे इसका आंसर करेंगे, सब बच्चे इसका आंसर करें बेटा, बताइए क्या आंसर होगा इसका। शाबाश, याद रखना बच्चों, इसका आंसर होगा बच्चों सिलेंट्रो। सिलेंट्रो नाम का जो ग्रुप है, फाइलम है, उसमें जो जितने भी जीव हैं बच्चों, उनको उनका शरीर उनका शरीर दो परतों से मिलकर बना होता है, उनका शरीर दो परतों से मिलकर बना होता है, याद रखना बच्चों। ठीक है, देखो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको नहीं करोगे अगर आप तो समस्या आ जाएगी, याद रखना बच्चों। चलिए चलिए शाबाश, समझ में आया बच्चों? चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों, दो परतों से मिलकर बना होता है। ठीक है, अब देखिए यहां पर देख लेते हैं बच्चों कि जो संघ है बच्चों, कौन सा संघ बच्चों, याद रखना कोएलेंट कोएलेन हाँ कोएलेंटेरेटा कोएलेंटेरेटा फाइलम जो होता है, संघ होता है, जिसे हम सिनिडेरिया भी कहते हैं। इनका शरीर दो परतों से मिलकर बना होता है, इनका शरीर दो परतों से मिलकर बना होता है, आपको याद रखना। ये जलीय जानवर हैं, यानी कि ये कौन से जीव हैं जो पानी में रहते हैं बच्चों। इनका शरीर बिल्कुल खोखला होता है, याद रखना बच्चों। और शरीर के अंदर और बाहर दो परतें होती हैं, ठीक है, जिनको क्या कहते हैं बच्चों, बाहरी उपकला या आउटर एपिथेलियम, जिसे इकोडर्म भी कहा जाता है, एक्टोडर्म। और एक होता है बच्चों इनर, हाँ एक होता है बच्चों इनर गैस्ट्रोडर्मिस, यानी कि जिसे एंटोडर्म भी कहा जाता है। त्वचा की दो परतें होती हैं, एक तो एक्टोडर्म और एक होती है बच्चों एंटोडर्म। ठीक है, आउटर एपिथेलियम बाहरी उपकला और इनर गैस्ट्रोडर्मिस यानी कि गैस्ट्रोडर्मिस यानी कि एक तरह की त्वचा की परत, इनसे मिलकर बना होता है, आपको यह याद रखना है। ठीक है, आपको यह याद रखना, इसके बच्चों आपको क्या पता करना है कि इसके एग्जाम्पल कौन कौन से होते हैं, कौन कौन से इसके जीव एग्जाम्पल में आते हैं, आपको यह बताना होगा। ठीक है, अगला question, reproduction occur by binary fission, द्विखंडन कहते हैं बच्चों, फिजन को क्या कहते हैं, द्विखंडन। बाइनरी मतलब दो, फिजन मतलब टूट जाना। कौन सा ऐसे जीव है जिसमें जनन की प्रक्रिया द्विखंडन द्वारा होती है? प्लेनेरिया, प्लाज्मोडियम, लीवर फ्लूक या अमीबा, ये पूछ रहा है। ठीक है, इसमें क्या होता है बच्चों, देखिए मैं आपको बता देता हूं। देखिए मान लीजिए ये एक कोशिका है कोई, इसे कहेंगे पेरेंट सेल या मातृ कोशिका। इसे क्या कहेंगे बच्चों, मातृ कोशिका, मातृ कोशिका, याद रखना बच्चों, इसे मातृ कोशिका कहेंगे।
अब क्या होगा बच्चों, इसमें डीएनए जो है वो अपने आप की नकल करेगा, यानी कि अपने जैसी एक और कॉपी बना देता है, तो इसे कहते हैं डीएनए डुप्लीकेट। डीएनए जो है आपका डबल हो जाता है। अब डीएनए डबल होने के बाद ये जो कोशिका द्रव होता है यहां पर, इसे कहते हैं बच्चों कोशिका द्रव, लिक्विड होता है जिसे हम कहते हैं साइटोप्लाज्म। कोशिका द्रव को क्या कहते हैं? साइटोप्लाज्म। यह भी दो हिस्सों में टूट जाता है और इस तरह से दो कोशिकाएं बन जाती है, दो डॉटर सेल बन जाते हैं। ये आपको याद रखना है। तो इसे कहते हैं बाइनरी फिजन। ये पाया जाता है बच्चों अमीबा में, याद रखना। ओके, अगला question, which of the following organism reproduce by multiple fission. ये तो हो गया अभी जो आपने पढ़ा, ये तो हो गया बाइनरी फिजन, दो भागों में टूटेगा, यानी कि दो डॉटर सेल बनेंगे, ठीक है। लेकिन एक होता है मल्टीपल फिजन, यानी कि दो से ज्यादा, तीन चार पांच। मल्टीपल फिजन किसमें मिलता है बच्चों? ठीक है, मल्टीपल फिजन किसमें बनता है? चलिए इसका आंसर दीजिए बच्चों, इसका आंसर दीजिए, मल्टीपल फिजन किसमें होगा? आंसर करें बच्चों फटाफट। क्लास को लाइक और शेयर करते रहिए बेटा, क्लास को लाइक और शेयर करते रहिए प्यारे बच्चों। मल्टीपल फिजन किसमें पाया जाता है वो ये पूछ रहा है, सीधी सी बात है अब, ठीक है। देखिए मल्टीपल आपका उसमें भी हो सकता है, किसमें बच्चों, किसमें हो सकता है बच्चों आपका मल्टीपल? आपका अमीबा में भी हो सकता है, पैरामीशियम में भी, ठीक है, अमीबा में याद रखना मल्टीपल का एक बहुत अच्छा एग्जांपल है अमीबा, ये, ठीक है, अमीबा याद रखना बच्चों। लेकिन यहां पे तो अमीबा नहीं दिया है, तो कौन सा होगा बच्चों, कौन सा होगा बच्चों, आपको यह बताना। तो इसका सही आंसर होगा बच्चों प्लाज्मोडियम। क्या होगा इसका आंसर? प्लाज्मोडियम। याद रखना प्लाज्मोडियम एक परजीवी है, परजीवी, परजीवी समझते हैं आप, दूसरे जीवों पे जिंदा रहने वाले। तो प्लाज्मोडियम परजीवी भी होते हैं बच्चों। आपने नाम सुना होगा प्लाज्मोडियम का, पता है कहां है? मलेरिया। जो मलेरिया परजीवी होता है उसे यही कहते हैं बच्चों। जो मलेरिया परजीवी होगा उसे प्लाज्मोडियम के नाम से ही जाना जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ, तो ये मलेरिया परजीवी होता है प्लाज्मोडियम, इसमें मल्टीपल फिजन होता है, इस ये कई भागों में टूट के बनता है। बिल्कुल सही आंसर दिया है, शाबाश बेटा, शाबाश विनीत। अगला question, which of the following is an example of endoparasite? Endoparasite, endo का मतलब होता है अंत, पैरासाइट मतलब परजीवी। इनमें से किसी एक ऐसे परजीवी का उदाहरण दीजिए जो शरीर के अंदर होता है। देखिए परजीवी अक्सर शरीर के बाहर होते हैं, लेकिन कुछ परजीवी शरीर के अंदर भी होते हैं। इनका क्या काम होता है कि ये जिस जीव के ऊपर होते हैं उसे कहते हैं होस्ट। क्या कहते हैं उसे बच्चों? होस्ट। तो उसके पोषक तत्वों को चूसता है। इसमें चूषक होते हैं जिन्हें सकर कहते हैं, सकर। क्या कहते हैं बच्चों? सकर। इनमें चूषक पाए जाते हैं, चूषक।
ये चूषक पाए जाते हैं। तो ये क्या करते हैं, अपने होस्ट से उसके पोषक तत्वों को चूसते रहते हैं, ठीक है। तो ऐसे आपको परजीवी का नाम बताना है जो अंदर होते हैं। देखिए शरीर में कोई जूं है, चाहे कितनी जुएं हैं, शरीर में है, सर में है, जानवर शरीर पे भी हो जाती हैं जुएं, खासतौर से जानवर के सर में भी हो जाती हैं जुएं, और ये किलनी भी एक प्रकार की जुएं, ये सब आपके बाह्य परजीवी हैं। ये सब क्या है बच्चों, एक्सोपैरासाइट, ओके। लेकिन फीताकृमि जो है बच्चों, टेप वर्म, ये अंतः परजीवी, ये आंतों में आता है, ठीक है। बिल्कुल सही आंसर विनीत, वेरी गुड, ठीक है, हाँ बिल्कुल सही। फीताकृमि, फीताकृमि क्या होता है बच्चों, जो लोग अक्सर देखा होगा आपने सुअर का मांस खाते हैं, उनमें अक्सर ये फीताकृमि पनप जाते हैं, टेपवर्म। तो क्या होता है, ये एक तरह का परजीवी जो अंदर आंतों में जाकर परेशान करता है, पेट में दर्द रहना और आपका क्या कहते हैं उसे कि लूज मोशन लगना बार बार, ठीक है, तबीयत बार बार खराब रहना, ये कहलाता है बच्चों, याद रखना, ठीक है। अगला question, which of the following organism belongs to mollusc family. इनमें से कौन सा जीव ऐसा है जो मोलस्क फैमिली को बिलोंग करता है? मोलस्क, ठीक है, ये एक मोलस्क परिवार है या कहूं फाइलम है एक तरह का, ठीक है, संघ, तो उस परिवार से संबंधित है इनमें से। तो मोलस्क में बहुत से जीव आ जाते हैं, जैसे कि आपका ऑक्टोपस आ जाता है, और इनमें दिया गया कुछ ये है ना घोंगा, ये घोंगा जो होता है स्नेल, ये आपका मोलस्क कैटेगरी में आ जाता है बच्चों, ओके। बात करते हैं कॉकरोच की, तो कॉकरोच आता है बच्चों ऑर्थ्रोपोड में। किसमें बच्चों? ऑर्थ्रोपोड नामक फाइलम में आता है। ये कीट होता है एक तरह का, इंसेक्ट जिसे कहते हैं, इसमें जुड़ी हुई टांगे होती हैं, ये याद रखिएगा। स्नेल आपका मोलस्क हो गया बच्चों। अर्थवॉर्म केंचुआ जो होता है बच्चों, वह एनिलिडा ग्रुप में आता है। किसमें आता है? एनिलिडा ग्रुप में। स्टारफिश एकिनोडर्मेटा में आती है, एकिनोडर्मेटा में आती है, याद रखना बच्चों, ठीक है। हाँ, तो कौन से संघ में आते हैं सारे मैंने आपको यहां पर बता दिए हैं, ठीक है। हाँ, तो आपको बताना था मोलस्क। मोलस्क का एक और बहुत अच्छा उदाहरण दे देता हूं बच्चों मैं, ऑक्टोपस। ऑक्टोपस जो होता है बच्चों, ये भी बहुत पूछा जाता है, ये मोलस्क परिवार का एक जीव है। अगला question, which of the following is a body cavity filled with air. इनमें से किसके शरीर में वायु भरी रहती है? वायु। Which of the following is a body cavity, वो बॉडी कैविटी कौन क्या है बच्चों जिसमें जिसमें वायु भरी रहती है? चलिए आंसर दीजिए बच्चों। साइनस, बोन, हड्डियां, कार्टिलेज, उपास्थि, टेंडन। चलिए बताइए कौन सी ऐसी कैविटी है हमारे शरीर की जिसमें हवा भरी रहती है? चलिए बताइए बच्चों, बताइए बच्चों क्या होगा इसका आंसर। सब बच्चे आंसर करें भाई, क्लास को लाइक और शेयर करें ज्यादा से ज्यादा, ताकि जो बच्चे अभी नहीं पढ़ पा रहे हैं वो पढ़ना स्टार्ट कर दें। देखिए जरा सी भी लापरवाही नहीं चलेगी इस एग्जाम में। बहुत बहुत सारे ये मान के चलिए आप कि इस बार आपके एप्लीकेंट हैं जो कि जो कि <coughs> एग्जाम देंगे, ठीक है। तो हमें बिल्कुल भी लापरवाही नहीं करनी है, अभी से पढ़ना है और अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। क्वेश्चन करते चलिए, सारे प्रीवियस ईयर के आरआरबी के ही क्वेश्चन आप लोगों को करा रहा करा रहा करा रहा हूं बेटा मैं, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ, तो आप हवा किसमें भरी रहती है बच्चों? याद रखना साइनस में। साइनस में आपकी हवा भरी रहती है, क्योंकि यहां कुछ नहीं होते, खोखली होती है बच्चों। बिल्कुल सही बेटा, साइनस में, वेरी गुड। बोन में हड्डियां पक्षियों में भरते हैं, जब पंख फड़फड़ाते हैं ना वो, तो एक्चुअली उनकी बोन में वायुकोश होते हैं जो हवा से भर जाते हैं और पक्षी हवा में ऊपर उड़ जाता है, ठीक है। हम्म अगला क्वेश्चन, अर्थवॉर्म केंचुआ निम्न में से कौन से संघ से, ये संघ नहीं है बच्चों, संघ है, संघ है, ठीक है। तो कौन से केंचुआ जो है निम्न में से कौन से प्राणी संघ में आता है? अभी बिल्कुल मैंने आपको बताया बच्चों, ज्यादा दिमाग लड़ाने की जरूरत नहीं है बच्चों। एनिलिडा, एनिलिडा अभी जस्ट बताया मैंने आप लोगों को, ठीक है। एनिलिडा नाम के एक संघ में आता है। एनिलिडा में गोल कृमि आते हैं, कैसे बच्चों? राउंड, राउंड वॉर्म, ठीक है। क्या कहते हैं इसे? गोल कृमि। गोल कृमि जो होते हैं बच्चों वो एनिलिडा में आते हैं, आपको याद रखना है। जितने भी गोल आपके वो होते हैं कीड़े, ठीक है। अगला question, octopus has which colour of blood? Octopus में किस रंग का क्या पाया जाता है बच्चों? आ, वो पाया जाता है ब्लड, ठीक है। किस रंग का ब्लड पाया जाता है, ठीक है। वैसे तो आपको पता है कि हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन होता है। जिन जिन जंतुओं में हीमोग्लोबिन जो है बच्चों वो रेड कलर का होगा, आरबीसी का रेड, तो उसका खून लाल दिखाई देगा। लेकिन ऑक्टोपस में ऐसा नहीं है। ऑक्टोपस में क्या होता है बच्चों, दो जानवर हैं, एक तो ऑक्टोपस, ठीक है, एक तो ऑक्टोपस, एक होता है बच्चों हॉर्स शू क्रैब, केकड़ा, ठीक है। हॉर्स शू क्रैब, एक केकड़ा ऐसा होता है जैसे घोड़े की नाल होती है, उसमें उसमें और ऑक्टोपस में आपको याद रखना है बच्चों, इसमें जो ब्लड की ऑक्सीजन को कैरी करता है, हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को कैरी करता है, लेकिन ऑक्टोपस और हॉर्स शू क्रैब के केस में ऑक्सीजन को कैरी करने के लिए याद रखना कौन सी प्रोटीन होती है बच्चों, उसे कहते हैं होमोसियानिन। क्या कहते हैं बच्चों से? हेमो सियानिन या क्यानिन, कुछ भी कह सकते हो आप। ये तो हेमो, जो हेमोसियानिन होती है प्रोटीन, ये एक तरह की प्रोटीन होती है बच्चों, ये आपकी नीले रंग की होती है बच्चों। किस रंग की होती है? नीले रंग की। तो इनमें जो कलर होता है ब्लड का वो ब्लू होता है, नीला होता है, याद रखिएगा, नीला रंग होगा, ठीक है, नीला रंग होगा बच्चों, याद रखना। हाँ नीला, बिल्कुल सही है बेटा, नीला रंग, ठीक है। हाँ अगला question, skin of which class of animal is dry and glandless. वो किस वर्ग के जानवर हैं जिनकी त्वचा बहुत शुष्क होती है और ग्रंथि विहीन होती है, बहुत ड्राई होती है और ग्लैंडलेस होती है। जैसे कि मैं बात करूं मगरमच्छ की, क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल की जो ऊपरी त्वचा है, आपने देखा भी होगा, वो बहुत शुष्क होती है और बहुत हार्ड होती है, ग्लैंडलेस होती है, उसमें कोई ग्रंथि नहीं पाई जाती, ठीक है। तो वो कौन से जीव होते हैं? तो याद रखना बच्चों, क्रोकोडाइल आता है रेप्टाइल समूह, यानी कि सरीसर्प समूह में, रेप्टाइल जो आपका क्लास है जानवरों की, उसमें आता है बच्चों, ठीक है। हाँ तो इसका होगा बच्चों, इसका होगा बच्चों याद रखना रेप्टाइल। तो जितने भी रेप्टाइल है, सांप है, कछुआ है, मगरमच्छ है, इनकी ऊपरी त्वचा आपने देखी है बहुत शुष्क होती है, ड्राई और ग्लैंडलेस, ग्रंथि विहीन होती है, याद रखना। अगला क्वेश्चन, हाँ, कॉटेनियस रेस्पिरेशन। कॉटेनियस रेस्पिरेशन किसे कहते हैं बच्चों? त्वचीय श्वसन, यानी कि वो जीव जो अपनी त्वचा से सांस लेते हैं, इनमें से किसमें आएंगे आपको यह बताना है। वो जीव जो अपनी त्वचा से सांस लेते हैं, जैसे मेंढक होता है, केंचुआ होता है, ठीक है। तो ये पूछ रहा है कि कौन सा ऐसा जीव है जिसमें आपका क्यूटेनियस रेस्पिरेशन, त्वचा से सांस लेने की प्रक्रिया होती है। तो मैंने अभी आपको बताया मेंढक, ठीक है। कुछ कुछ जगह पर फ्रॉग भी देखेंगे आप, कुछ ऐसे मेंढक हैं जो अपनी त्वचा से सांस लेते हैं। लेकिन अब त्वचा से सांस जब लेनी होती है मेंढक को, तो वो जमीन के ऊपर जब होता है तब अपनी त्वचा से सांस लेता है, लेकिन जब वो पानी में जाता है तो उसमें गिल्स भी पाए जाते हैं। क्या बच्चों? गिल्स, यानी कि गलफड़े, गलफड़े भी पाए जाते हैं। तो उन गिल्स की मदद से भी वो पानी के अंदर सांस ले पाता है, याद रखना, ओके, पानी के अंदर सांस ले पाता है। समझ में आया बच्चों? त्वचीय श्वसन, त्वचा से सांस लेना है, अपनी खाल से सांस लेते हैं, याद रखना है। मोस्ट रेप्टाइल है, अधिकांश सरीसृप में एक होता है, ठीक है। कैसा? देखिए अलग अलग जानवरों के ग्रुप में अलग अलग टाइप के दिल पाए जाते हैं, ठीक है, अलग अलग टाइप के दिल पाए जाते हैं। जैसे मैं बात करता हूं बच्चों, हाँ बताइए बच्चों, चलिए आंसर कीजिए, आंसर करो बेटा, क्या होगा इसका? किस प्रकार का दिल पाया जाता है? चलिए चलिए आंसर करें, देखिए कितने बच्चे आंसर करेंगे बच्चों। ये कह रहा है कि सरीसर्प वर्ग में जो वो होता है बच्चों, तो कितने चैम्बर का हार्ट पाया जाता है, वो ये पूछ रहा है सिंपली। कितने चैम्बर का हार्ट पाया जाता है वो सिंपली ये पूछ रहा है बच्चों, याद रखना। हाँ चलिए चलिए आंसर कीजिए बच्चों, एक सेकंड जरा। हम्म हाँ, सरीसर्प कौन से जीव होते हैं? जैसे क्रोकोडाइल होता है बेटा आपका, ठीक है, कछुआ हो गया, इस टाइप का। लेकिन यहां पर कुछ चीजें आपको नोट करवाता हूं मैं ताकि आप लोग समझ जाएं। देखिए अगर मैं बात करता हूं फिश की, फिश मछली, तो मछली में जो हार्ट होता है वो टू चैम्बर का होता है, उसमें दो ही कक्ष होते हैं, एक एट्रियम होती है और एक वेंट्रिकल होता है, यानी कि एक आलिंद होता है, एक निलय होता है, सीधी सी बात है। टू चैम्बर होते हैं फिश में, ठीक है। अगर मैं बात करूं बच्चों एम्फीबियन और किसकी बच्चों, रेप्टाइल की, किसकी बच्चों, एम्फीबियन, एम्फीबियन एंड रेप्टाइल, इनकी बात करूं अगर मैं एम्फीबियन और रेप्टाइल की अगर मैं बात करूं, क्या मतलब हुआ एम्फीबियन एंड रेप्टाइल का? उभयचर, एम्फीबियन वो जीव होते हैं बच्चों जो पानी में भी रह लेते हैं और आपका पृथ्वी पर भी रह लेते हैं, जमीन पर भी रह लेते हैं, तो जैसे मेंढक होता है, ठीक है। रेप्टाइल सरीसर्प हो गए, आपको पता चल गया। इनमें कितने चैम्बर का हार्ट होता है बच्चों, आपको याद रखना है बच्चों, इनमें तीन चैम्बर का हार्ट होता है। कितने बच्चों? तीन चैम्बर का, थ्री चैम्बर, थ्री चैम्बर। अब इनके अलावा जितने मैमल्स हैं, मैमल्स कहते हैं स्तनपायी को, जो दूध पिलाते हैं अपने बच्चों को, ठीक है। और बर्ड्स हैं जितनी बर्ड्स, चिड़िए, पक्षी, उनमें चार चैम्बर का हार्ट होता है बच्चों, चार चैम्बर का, चार चैम्बर का हार्ट होता है। लेकिन एक सरीसर्प ऐसा है, एक रेप्टाइल ऐसा है जिसमें बच्चों चार चैम्बर का हार्ट पाया जाता है, ठीक है। हाँ, आपको याद रखना है जो क्रोकोडाइल है, क्रोकोडाइल मगरमच्छ, इसमें चार चैम्बर होते हैं। और इसी तरह से एक होता है टर्टल, कछुआ, कछुआ, इसमें तीन चैम्बर का हार्ट होता है, आपको ये याद रखना है। कछुआ तो मतलब हो गई रेप्टाइल एक तरह से, ठीक है, तो याद रखना है यहां पर थ्री चैम्बर्ड हार्ट होगा। समझ में आया बच्चों? ठीक है, तीन चैम्बर। तो ये सारी डिटेल मैंने लिख दी, यहां से क्वेश्चन कई बार बना है बच्चों। अगला question, animal belonging to group that have fused leg, वो कौन से जीव होते हैं जिनमें उनके पैर जुड़े होते हैं? तो पैर भी बहुत सारे होते हैं और वो सारे आपस में जुड़े होते हैं, उन्हें कहते हैं बच्चों ऑर्थ्रोपोडा। क्या कहते हैं बच्चों? ऑर्थ्रोपोडा। तो कीट जगत जो है उसमें ऐसा देखने को मिलता है। देखिए जैसे कि सेंटीपीड्स है, सेंटीपीड्स मतलब क्या है बच्चों आपका कान खजूरा। तो कान खजूरे में देखिए कितने सारे पैर हैं इसके, ये सारे आपस में जुड़े होते हैं। क्रैब, केकड़ा जो होता है बच्चों, केकड़ा ये भी ऑर्थोपोडा में आता है, इसकी भी टांगे आपस में जुड़ी होती हैं, याद रखना, इनकी भी टांगे आपस में जुड़ी होती हैं, ठीक है, हाँ ओके। तो याद रखना बच्चों, ये कहते हैं एनिमल बिलोंगिंग, कौन सा ग्रुप ऐसा है जिसमें जुड़ी हुई टांगे होती हैं, तो आप बताएंगे बच्चों ऑर्थ्रोपोडा। ऑर्थ्रोपोडा मतलब का मतलब यह है जिनमें टांगे पाई जाती हैं ज्यादा, ठीक है, हाँ छह आठ, ठीक है, और कनखजूरे में तो बहुत सारी होती हैं, ठीक है, याद रखिएगा। अगला question, dash is the largest group of animal, कौन से जीवों का समूह सबसे बड़ा है पूरे विश्व में? पूरे ये मान के चलिए कि जितने भी जीवों की अब तक खोज हुई है, वैसे तो बहुत सारे वन बिलियन जीव हैं, लेकिन जितने की भी अब तक हुई है उसमें सबसे ज्यादा जीव किस ग्रुप में आए हैं? नेमाटोडा, ऑर्थ्रोपोडा, एनिलिडा, मोमोलिकस। तो आपको क्या बताना है बच्चों? आपको बताना है ऑर्थोपोडा। जो ऑर्थोपोडा है इसमें सबसे ज्यादा कीट या जीव देखने को मिले हैं, याद रखिएगा, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑर्थोपोडा में क्या क्या आता है भाई? बिच्छू आ जाता है, कनखजूरा आ जाता है, ठीक है, केकड़ा आ जाता है बच्चों, मकड़ी आ जाती है, ये सब इसी में आ जाते हैं बच्चों, ठीक है। आठ टांगों वाले जीव जितने हैं वो सब ऑर्थ्रोपोडा में आ जाते हैं। तो बच्चों ये है हमारा कोर्स, ठीक है, RRB ALP 2024 CBT 1। आप लोगों को ये परचेज करना है। वैसे तो इसकी कीमत जो है वो नौ सौ निन्यानवे रुपए है, लेकिन जब आप हमारी ऐप पे जाकर कूपन कोड डालेंगे ए एल पी फिफ्टी, क्या डालेंगे बच्चों? ए एल पी फिफ्टी, तो आप देखेंगे कि आपको फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा और ये सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज का आएगा। इसमें सीबीटी वन पूरा आपको क्या कराया जाएगा? कंप्लीट कराया जाएगा, ठीक है। अगला question, which group of animal are creature that live exclusively exclusively in the sea? वो कौन से जीव समूह हैं जो कि पूर्णतः समंदर के अंदर रहता है, पानी में रहता है बच्चों, याद रखना, ठीक है। ऑर्थ्रोपोडा, भाई बिच्छू जमीन पर रहता है तो ये तो गलत हो गया, ठीक है, हाँ। एकिनोडर्मेटा, एकिनोडर्मेटा जैसे कि इसका बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है स्टारफिश, स्टार फिश, सितारा मछली जो होती है बच्चों, ठीक है, ये वो जीव होते हैं बच्चों एकिनोडर्मेटा या फिर कॉलिक जिन्हें शूल चर्मी कहते हैं, ये पूरी तरह पानी के अंदर रहते हैं, जमीन पे नहीं रह सकते। मोलस्क, ठीक है, मोलस्क जो है पानी के बाहर भी रह सकता है बच्चों, बहुत सारे। नेमाटोडा तो है ही बच्चों आपका, ठीक है। तो याद रखना सिर्फ एकिनोडर्मेटा एक ऐसा जीव समूह है जो कि जो कि पूरी तरीके से पानी में रहता है, अंदर रहता है। इसी तरह से एक होता है बच्चों आपका सी कुकुम्बर, सी कुकम्बर, समुद्री खीरा जिसे कहते हैं, समुद्री खीरा, वो भी पूरी तरह पानी के अंदर रहता है, याद रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओके, अगला question, which of these insects has teeth, इनमें से किस कीट के दांत होते हैं? ठीक है, वैसे कीटों के दांत नहीं होते, लेकिन इनमें से किसके दांत होते हैं? बीज नहीं, मक्खियां नहीं, बटरफ्लाईज नहीं, याद रखना वास्प एंड बम्बल बी, ततैये और भौरों में, ठीक है, ततैये और भौरों में, जो ततैया होता है ना पीले रंग का, आपने देखा होगा, कांटा भी होगा, ये देखिए हॉर्नेट, जिसे हम हॉर्नेट कहते हैं बच्चों, हॉर्नेट, इनको हम वास्प भी कहते हैं सबको, वास्प में सारी कैटेगरी आ जाती है, हॉर्नेट पीले ततैये को कहा जाता है। और यह है बच्चों आपका बम्बल भी जो फूलों पे रहता है, ठीक है। तो इनमें बच्चों याद रखना, इनमें दांत भी पाए जाते हैं, ठीक है, इनमें दांत भी पाए जाते हैं। अब ये मत समझ लेना है अपने दांतों से काटते हैं, नहीं, इनमें डंक होता है और इनके डंक में बच्चों याद रखना मेथेनोइक एसिड या फॉर्मिक एसिड होता है, फॉर्मिक एसिड होता है जो काटने पर, डंक लगने पर काफी दे, दर, देर तक दर्द करता रहता है, ठीक है। अगला question, which of the following animal does not belong to the reptile class, इनमें से कौन सा जीवों का समूह है जो कि सरीसृप वर्ग में नहीं आता? टॉर्टोइज, क्रोकोडाइल, टॉड या स्नेक। याद रखना बच्चों, टॉर्टोइज एक सरीसर्प है, क्रोकोडाइल एक सरीसर्प है, सांप एक सरीसर्प है, इसके तो नाम में ही सर्प है। तो बचता क्या है बच्चों? टोड। टोड आता है बच्चों आपका एम्फीबियन में। किसमें आता है बच्चों? एम्फीबियन। एम्फीबियन क्या होता है बच्चों? उभयचर। और उभयचर कौन से जीव होते हैं बच्चों? जो पानी में भी रह लेते हैं और पानी से बाहर स्थल पे भी रह लेते हैं। टेरेस्ट्रियल एनिमल भी हैं और एक्वेटिक एनिमल भी है, याद रखिएगा बच्चों। तो इसका आंसर होगा सी, टॉड, मेंढक एक प्रकार का। एम्फीबियन एंड मोस्ट रेप्टाइल है, अभी मैंने डिस्कस किया कि उभयचर में और सरीसर्प में, अधिकांश सरीसर्प में जो दिल होता है, उनका हार्ट होता है, वो कितने चैम्बर का होता है? अभी हमने डिस्कस किया बच्चों, तीन चैम्बर का हार्ट होता है, याद रखिएगा, तीन चैम्बर का हार्ट होगा, ठीक है, हाँ, तीन चैम्बर का हार्ट होगा। यही क्वेश्चन आप देख रहे हैं ना, बार बार रिपीट हो रहे हैं क्वेश्चन, तो इसी तरह के तो क्वेश्चन आएंगे एएलपी में। तो इन क्वेश्चन की प्रैक्टिस जितनी ज्यादा से ज्यादा हम करेंगे उतना अच्छा है।
Which of the following birds has the smallest egg? किस पक्षी के सबसे छोटे अंडे होते हैं? सबसे छोटे अंडे, देखिए सबसे छोटे पक्षी जो होगा उसके सबसे छोटे अंडे होंगे। तो सबसे छोटा पक्षी होता है बच्चों हमिंग बर्ड, ठीक है, बहुत छोटी सी होती है ये चिड़िया, और इसके सबसे छोटे आपके अंडे होते हैं लगभग 2.27 इंच के अंडा होता है एक। तो बहुत ही छोटा सा अंडा होता है और बहुत ही छोटा उसमें से नवजात बाहर आता है, ऑफ स्प्रिंग, ठीक है। अगला question, animal that lays egg are called. वो जीव जो कि अंडे सेते हैं, अंडे सेना मतलब अंडों को सेक लगाकर उसमें से बच्चों को बाहर निकालते हैं, जैसे मुर्गी हो गई आपकी, ठीक है, क्रोकोडाइल हो गया, ठीक है, हाँ ठीक, और इसके अलावा कछुआ हो गया। तो इस तरह के एनिमल्स को आप क्या कहते हैं, इस तरह के जीवों को आप क्या कहते हैं? इस तरह के जीवों को हम कहते हैं अंडज प्राणी, यानी कि ओविपेरस क्रिएचर। क्या कहते हैं बच्चों? Oviparous creature. Viviparous जो होते हैं बच्चों, विविपेरस, इनमें मैमल्स आ जाते हैं, स्तनपायी। इनमें क्या आ जाते हैं बच्चों? मैमल्स, स्तनपायी जो होते हैं बच्चों, स्तनपायी, ये सीधा बच्चों को जन्म देते हैं, ये अंडे नहीं देते। लेकिन ओविपेरस जो होते हैं बच्चों, वो अंडों को जन्म देते हैं, याद रखिएगा, अंडों को जन्म देते हैं। पुनर् रीजनरेटिव क्रिएचर में क्या आ जाता है बच्चों? लिजर्ड। अगर छिपकली की पूंछ कट जाती है तो वो दोबारा अपना पूंछ को उगा लेती है, तो रीजनरेशन होती है छिपकली में, याद रखना बच्चों, ठीक है। हाँ, इसी वजह से छिपकली पे रिसर्च चल रही है कि छिपकली के जीन से जिन व्यक्तियों के हाथ कट जाते हैं या कहीं मतलब नहीं होता हाथ, तो क्या उसे रीजनरेट किया जा सकता है? तो छिपकलियों पर रिसर्च चल रही है इसी चीज को लेकर, ठीक है। अगला question, it happens in bird, पक्षियों में होता है। पक्षियों में कितने चैम्बर का हार्ट होता है बच्चों? कितने पक्षियों में कितने कक्ष का हृदय होगा, कितने चैम्बर का हार्ट होगा? तो आपको मैंने बताया मैमल्स यानी कि स्तनपायी जो होते हैं और जो पक्षी होते हैं उनमें चार चैम्बर का हार्ट होता है। देखिए ये क्वेश्चन भी आया हुआ है बार बार। अच्छा मैं जल्दी आंसर मार्क कर रहा हूं बेटा, मैं तो इसलिए जल्दी आंसर मार्क कर रहा हूं ताकि ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन हम कर लेना, ठीक है। चलिए खैर मैं आपको थोड़ा समय देता हूं, चलिए इस क्वेश्चन को देखिए ध्यान से। अब which of the following classes of animal are warm blooded, इनमें से कौन से जीव ऐसे हैं जिनका खून गर्म होता है? दो प्रकार के जीव होते हैं, एक तो कोल्ड ब्लडेड, ठीक है, ऑर्गेनिज्म, और एक होते हैं हॉट ब्लडेड ऑर्गेनिज्म या वार्म ब्लडेड, ठीक है। अब जो कोल्ड ब्लडेड होते हैं बच्चों, वो क्या होता है, सर्दियों में बहुत सुस्त हो जाते हैं, बहुत ज्यादा सुस्त हो जाते हैं, जैसे कि छिपकली, सांप, ठीक है, या फिर मछली, ये सर्दियों में थोड़ा सुस्त हो जाते हैं, लेकिन गर्मियों में ये बहुत एक्टिव रहते हैं कोल्ड ब्लडेड। और गर्मियों में ये जो वार्म ब्लडेड होते हैं ये गर्मियों में सुस्त होते हैं, जैसे कि हम हम गर्मियों में ज्यादा सुस्ती महसूस करते हैं कंपेयर टू सर्दी, ठीक है। या फिर या फिर क्या बच्चों इनमें से बताइए, फटाफट आंसर दीजिए, आंसर देंगे बच्चों इसका फटाफट।
आंसर करो बेटा फटाफट, क्या आंसर होगा इसका? बिल्कुल सही, इसका आंसर होगा बर्ड, बी, पक्षी, पक्षी बी होगा इसका आंसर। देखो सीधी सी बात है, ये जो क्लासेस चल रही हैं यूट्यूब पे ये आप लोगों के लिए चल रही हैं ताकि आप लोग फ्री में भी अच्छी तैयारी कर सकें। समझ में आई बात? अब अगर आप इनसे नोट्स बना रहे हैं, क्योंकि ये क्लास हम फौरन अपलोड कराते हैं अपनी ऐप में, तो आप लोग वहां से अपलोड कर सक डाउनलोड कर सकते हैं। तो इनके नोट्स बनाइए, ठीक है। जब तक ये क्लासेस चलेंगे तब तक आपके पास यकीन मानना एएलपी का सारा कंटेंट होगा, चाहे वो साइंस का हो, चाहे वो एप्टीट्यूड का हो, चाहे रीजनिंग का हो, ठीक है। समझ में आई बात? तो मेहनत से ध्यान से पढ़िए बेटा, ठीक है। अगला question, what is the sound made by seal fish? Seal fish होती है बच्चों एक, आपने देखा होगा समंदर में पाई जाती है सील फिश, ठीक है। तो सील फिश किस तरह की आवाज निकालती है? जैसे बच्चों बार्क है, बार्क, ये तो भौंकना है तो ये तो कुत्ता निकालेगा, मुंह, मुंह गाय भैंस है ना, ये निकालती है। ग्राउल, ये बच्चों लॉइन निकालता है, गड़गड़ गड़गड़ इस टाइप की आवाज खरखराती हुई। स्क्रीच, चीख जैसी जो लगती है, जैसे कोई चीख मार रहा हो, वो कौन निकालता है बच्चों? सील फिश निकालती है, याद रखना, ठीक है, सील फिश निकालती है, ठीक है, ठीक है। अगला question, which of the following creature does not usually lay eggs in the nest, in its nest? ऐसा कौन सा जीव है जो आमतौर पर अपने घोंसले में अंडे नहीं देता है? स्पैरो, कुकू, पिजन, पैरट। ये तो आपने सुना होगा मेरे ख्याल से। चलिए इसका आंसर दीजिए, देखें कितने बच्चे इसका आंसर देंगे। चलिए शाबाश, आंसर करो बेटा, कितने बच्चे इसका आंसर करेंगे। ऐसा कौन सा जीव है जो कि जो कि खुद अपने अंडे, अपने घोंसले में अंडे नहीं देता है, बल्कि किसी दूसरे के घोंसले में अंडे देता है। ये तो सुना ही होगा आप सबने, कहावतों में भी चलता है बच्चों, कहावतों में भी चलता है बच्चों, कहावत में भी चलेगा बेटा। बताइए क्या होगा इसका आंसर? वो है बच्चों याद रखना कुकू कोयल। वो क्या है बच्चों? कुकू कोयल। कोयल अपने घोंसले में अंडे नहीं देती, बल्कि कौवे के घोंसले में अंडे देती है, और कौवा उन्हें अपने अंडे समझ के जो होती है मादा कौवा उसे पालती है, फिर उसमें से बच्चे निकलते हैं, और फिर वो उन बच्चों को चोंच से नीचे गिरा देती है, फिर कोयल आके उसे उठा के ले जाती है। <laughs> ठीक है, है वही ऐसा नेचर है, क्या करें, ठीक है, नेचर है, क्या कर सकते हैं बेटा, ठीक है। तो कुकू यानी कि कोयल। अगला question, who are the mismatch, इनमें से बेमेल कौन है? बेमेल, पता नहीं तीन की एक जैसी कैटेगरी होगी, एक इनमें अलग होगा, एक इनमें अलग होगा, जैसे स्नेक, लिजर्ड, वेल, एलिगेटर। चलिए आप बताइए इनमें से कोई एक अलग है तो वो कौन सा है, तो वो कौन सा है, फिर मैं आपको उसका कारण भी बताऊंगा। शाबाश, आंसर करिए बेटा, क्या होगा इसका आंसर करिए बेटा, क्या होगा? चलिए बच्चों शाबाश, आंसर करो प्यारे बच्चों, क्या होगा? इनमें से कौन सा मिसमैच है, वो मैचिंग नहीं कर पा रहा है, मैचिंग नहीं कर पा रहा है बेटा।
हाँ व्हेल, ठीक है, बिल्कुल सही बच्चों, इसका आंसर व्हेल होगा। क्यों होगा बच्चों व्हेल? देखिए ये सरीसर्प है, अंडे देता है, लिजर्ड सरीसर्प है, अंडे देता है, एलिगेटर सरीसर्प है, अंडा देता है। व्हेल एक मैमल है, क्या है बच्चों? मैमल है, मैमल, ठीक है, ये मैमल स्तनपायी है, सीधी सी बात है, ठीक है। अगला question, fish breathe with the help of, मछलियां निम्न में से किसकी सहायता से सांस लेती है? <coughs> मछलियां निम्न में से किसकी मदद से सांस लेती हैं? चलिए आंसर दीजिए, आंसर करो बच्चों, क्या होगा इसका? किसके मदद से सांस लेती है मछली? आपने भी सुना होगा बच्चों, क्या होता है बच्चों? गिल्स। गिल्स को क्या कहते हैं बच्चों हम? गलफड़े। क्या कहते हैं बच्चों? गलफड़े, गलफड़े कहते हैं बच्चों, गलफड़े, है ना, गिल्स की मदद से। बिल्कुल सही बच्चों, शाबाश शाबाश, आंसर करो भाई, मनीष, विपुल, सुरेंद्र, आंसर करो प्यारे बच्चों, रोहित, शिखा। चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following does not have blood but breathes? इनमें से ऐसा कौन सा जीव है जिसमें रक्त तो नहीं होता, ब्लड नहीं होता, लेकिन फिर भी वो सांस लेता है, फिर भी वो सांस लेता है? अर्थवॉर्म, हाइड्रा, कॉकरोच, फिश। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है कि ऐसा कौन सा, एक क्वेश्चन तो यही बन गया जिसमें ब्लड नहीं होता, या साथ में उसने ये भी जोड़ दिया कि वो सांस लेता है, ठीक है। तो बताइए बच्चों क्या आंसर होगा इसका, क्या आंसर होगा? इनमें से कौन सा ऐसा है जिसमें ब्लड नहीं होता? याद रखना बच्चों, हाइड्रा। हाइड्रा एक ऐसा जीव है जिसमें ब्लड नहीं पाया जाता, लेकिन फिर भी सांस लेता है, ठीक है। आपको भी पता है कि सांस लेने के लिए ब्लड की जरूरत होती है। अगला question, dash gives birth to under developed children. Children नहीं बच्चों, ये ऑफ स्प्रिंग होगा, ऑफ स्प्रिंग, ऑफ स्प्रिंग, ठीक है। अल्प विकसित बच्चे जो होते हैं, बहुत ही अल्प विकसित, ठीक है, उन बच्चों को जन्म देता है कौन सा जीव? एकिडना, कैंगरू, प्लेटिपस, रैबिट, ठीक है। ये सारे जो है ना बच्चों स्तनपायी हैं, याद रखना। लेकिन याद रखना एकिडना जो है और प्लेटिपस जो है, ये ऐसे स्तनपायी हैं जो अंडे देते हैं, ये अंडे देते हैं, लेकिन उसके बाद भी बच्चों ये मैमल हैं, याद रखना। उसके बाद भी ये मैमल्स हैं, याद रखना, स्तनपायी हैं, ठीक है। हाँ, तो अब सवाल उठता है कौन है बच्चों? याद रखना वह है कैंगरू, यानी कि कंगारू जो होता है बच्चों, वो आपका क्या करता है, वो आपका अल्प विकसित बच्चे को जन्म देता है, याद रखिएगा, ठीक है, बहुत ही अल्प विकसित बच्चे को जन्म देता है।
मछली में कौन से कितने चैम्बर वाला हार्ट पाया जाता है? बार बार बात हो रही है बच्चों, बार बार बात हो रही है, इस पे टाइम लगाने की जरूरत नहीं है। टू चैम्बर्ड हार्ट होता है मछलियों में, ठीक है। हाँ, चींटी की कितने पैर होते हैं? ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। चींटी के कितने पैर होते हैं आपको ये बताना है। चलिए देखिए कौन बताएगा इसे, ठीक है, देखिए कौन बताएगा बच्चों, चींटी के पैर कितने होते हैं, कितने पैर होते हैं चींटी के बच्चों, आपको ये बताना है। चींटी किसमें आता है? इंसेक्ट में आता है, ठीक है, इंसेक्ट में आता है। और याद रखना चींटी जो होती है बच्चों, चींटी, ठीक है, चींटी जो होती है उसके कितने पैर होते हैं बच्चों? चित्र बना के दिखा दूं, छह पैर होते हैं बच्चों। कितने? छह पैर होते हैं, याद रखिएगा। तीन इधर तीन इधर, दाएं बाएं तरफ कितने बच्चों? छह पैर होते हैं बच्चों। ये क्या है बेटा? जाइन नहीं सर, जिन्हें नहीं सर। बेटा जाइन क्या कह रहे हैं आप? पिछले क्वेश्चन में कुछ था, पता नहीं क्या कह रहे हो विनीत, मुझे समझ में नहीं आ रहा बेटा आप क्या कह रहे हो। गिने नहीं, अच्छा गिने नहीं, छह होते हैं बेटा, बस मैं बता रहा हूं, ठीक है, याद रखिएगा। सी कुकुम्बर, समुद्री ककड़ी या समुद्री खीरा जो होता है बच्चों, निम्नलिखित में से किसे इंगित करता है या कहूं indicate which of the following. क्या होता है सी कुकुम्बर? क्या एक समुद्री शैवाल है या मरीन, हाँ एक मरीन इन्वर्टेब्रेट है। इन्वर्टेब्रेट वो होते हैं जिनमें रीढ़ की हड्डी नहीं होती है, ठीक है। A vegetable for salad, सलाद के लिए एक सब्जी है या एक मछली है। तो आपको बताना है बच्चों इनमें से सी कुकुम्बर क्या होता है। मैंने बताया सी कुकुम्बर एक ऑर्गेनिज्म है, जीव है, लेकिन इसमें बच्चों याद रखना रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती, अकशेरुकी जीव है ये, याद रखना, अकशेरुकी हाँ जीव, ठीक है, हाँ याद रखना बच्चों, ठीक है। अगला question, in which of the following heart there are only two, किन किन के ऐसे हैं जिनमें कौन सा ऐसा जीव है जिसके हृदय में सिर्फ दो चैम्बर होंगे, सिर्फ दो चैम्बर, सैलामेंडर, कोबरा, फ्रॉग, रोहू। देखिए दो चैम्बर के लिए तो एक ही है बच्चों, फिश। अब इसमें से ये देख लीजिए आप, फिश कौन सी होती है बच्चों, इसमें से फिश होगी बच्चों रोहू। कौन सी होगी बच्चों? रोहू, रोहू होगी, याद रखना बच्चों, रोहू, ठीक है, हाँ ठीक। तो चलो बच्चों आज इतना ही बायोलॉजी की क्लास में, ठीक है। आप बच्चों को इंटरेस्ट नहीं आ रहा है, ये क्लास वैसे तो हम चला के रखेंगे, लेकिन अगर इसी तरह का रिस्पॉन्स रहे तो फिर कहां से चल पाएगी, ठीक है। तो कोशिश कीजिए ज्यादा से ज्यादा बच्चे लाइव आए ताकि क्लास के कंटेंट को और अच्छा बनाया जा सके। आप सुझाव दीजिए हमें और क्या करना चाहिए। आपको पता है कि ये क्वेश्चन मुश्किल होते हैं तो उन कौन से क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपको मुश्किल लगते हैं, उससे रिलेटेड हम क्वेश्चन कराएंगे, ठीक है। तो हम तो कराते ही रहेंगे बेटा, लेकिन अगर आपके सुझाव से चलेंगे तो आपके हिसाब से तैयारी होगी, बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। फेसबुक पे जाके हमारे make it easy skills और make it easy channel के पेज को जरूर लाइक कीजिए बच्चों और फॉलो कीजिए, ठीक है। चलिए, thank you very much.